आज आपको हम बताएंगे आलू के बारे में। आलू आपको मालूम है बहुत कॉमन खाना है। सब्जियों में आलू तो करीब करीब हर घर में एक टाइम में तो खाया ही जाता है। तो आलू के बारे में जानकारी होना बहुत ज़रूरी है। आलू आपको मालूम है ज़मीन के नीचे होती है और साइज़ बड़े तरह के छोटे साइज़ के सब मिलते हैं। आलू का छिलका ज़्यादातर फेंक दिया जाता है, पर आलू का छिलका खाने में फ़ायदा होता है कि उसमें फाइबर भी होता है, कुछ कार्बोहाइड्रेट भी होता है। अगर कैलोरी की बात करें तो आलू में करीब 100 ग्राम आलू अगर आप खाते हैं तो 97 कैलोरीज आती है, करीब 100 कैलोरी हम लोग बोलते हैं। इसलिए वज़न कम करने के लिए आलू का उतना रोल नहीं है, वज़न बढ़ाने के काम में आलू आता है। आलू में कार्बोहाइड्रेट होता है करीब करीब 22 ग्राम, फैट होता है बहुत कम, 0.1, मतलब फैट नहीं है आलू में, आलू हार्ट के लिए कोई ख़राबी नहीं है। आलू में प्रोटीन 2 ग्राम होती है, फाइबर 2.2 मिलीग्राम होता है अगर आप उसके छिलके के संग खाएंगे तो। अगर छिलका नहीं खाएंगे तो वो हो जाएगा 1.2, 1 ग्राम और कम हो जाएगा अगर छिलके के बिना आप आलू खाएंगे तो। आलू में क्या-क्या फ़ायदे होते हैं? आलू नेचुरली पेट को फिलअप करता है। आलू में विटामिन सी और बी ये दोनों काफ़ी अमाउंट में होता है। ये माना जाता है अगर 150 ग्राम आलू कोई खा ले तो करीब करीब 30 मिलीग्राम विटामिन सी मिल जाती है और वो काफ़ी होता है हमारे बॉडी के लिए। आलू में राइबोफ्लेविन, थायामीन और फॉलिक एसिड ये भी होती है। आलू में एक और फ़ायदा होता है कि इसमें मिनरल बहुत आती है, पोटेशियम और फॉस्फोरस, कैल्शियम, मैग्नीशियम, जिंक, ये सारे मिनरल्स आलू में मिलती है, तो आलू हेल्दी माना जाता है। और ये सब की वजह से आलू को हमारे स्ट्रेंथ बिल्डिंग में, हमारे बॉडी में एनर्जी सिस्टम में, सब में फ़ायदा बंद होता है। आलू का सिर्फ एक ही हम लोग मना करते हैं आलू को लिए, और वो पूरा मना नहीं करते। हम लोग बोलते हैं आलू डायबिटीज़ के लिए उतना अच्छा नहीं है। आलू की जो कार्बोहाइड्रेट होती है वो आ, उसका थोड़ा ब्लड में ज़्यादा स्पीड से उसका ग्लूकोज ब्लड में पहुंच जाती है, इसलिए आलू को आप अगर लेंगे, डायबिटीज़ हो तो आलू को थोड़ा रिस्ट्रिक्टेड लीजिए, और आलू लेने की इच्छा हो तो आलू के संग कोई और सब्जी को मिला के लीजिए, जैसे आलू गोभी है, आलू मटर है, आलू के संग कोई इस चीज़ को मिला लेंगे तो आलू का न्यूट्रिशन वैल्यू बढ़ जाती है और उसमें फाइबर आने की वजह से उसका डायबिटीज़ के लिए नुकसान भी नहीं करती है। तो आलू आप खा सकते हैं, बस याद रखिए एक वज़न वालों के लिए आलू का थोड़ा रिस्ट्रिक्शन रहना चाहिए और डायबिटीज़ वालों का आलू का रिस्ट्रिक्शन रहेगा। अदरवाइज़ आलू इज़ एन एक्सेलेंट फूड. जो आदमी नॉर्मल वेट में है और आलू को पसंद करता है तो हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। आलू को चाहे स्टफिंग करके लीजिए, आलू के संग अगर आलू का पराठा में आप मूली या गोभी मिला लेते हैं तो आलू का और भी गुण बढ़ जाती है। तो याद रखिएगा, आलू हमारे लिए फ़ायदे की चीज़ है। आयरन भी होता है इसमें, उससे खून भी बढ़ती है, तो आलू आप ले सकते हैं, आलू लेने में कोई नुकसान नहीं है। बहुत सारे लोग आलू के ख़िलाफ़ होते हैं, नहीं आलू हेल्दी नहीं होता, मुझे लगता है ऐसा कोई बात नहीं है। पर अगर आप वज़न कम करने के मूड पे हैं तो आलू थोड़ा रिस्ट्रिक्ट करिए। इस वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिए, आलू के बारे में लोग जानना चाहते हैं और आलू लेना चाहिए, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। Thank you so much.